hi guys 기ana कहीं लोगों की demand को सुन्ती तो है यह बात मैंने कई बाइव नोटेस किई है क्योंकि पहले लोगों की demand आई कि हमें सच्टे में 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 महिंद्रा थार चाहिए तो महिंद्रा ने लॉँच कर दी 4x2 महिंद्रा थार वहीं लोग आफ्टर-market जाकर अपनी थार वाइट कलर का रैप करवारे देखांगा वाइट कलर लोगों को बहुत पसंद होता है तो महिंद्रा से यह बात बर्दास नहीं हूँ और कंपनी से यह इसका हाट टॉप डीजल आटोमेटिक वाला विरेंट स्वरी मैनुवल विरेंट है यह आपको कमपनी सही वायट कलर देखने को मिल जाता है तो आज की विल्व में जानने वाले हैं कि इस गाड़ी का प्राइस कितना है क्या फीचर देखने को मिल जाती है और क्या कुछ स्टा ने एक्स्टा कर देखने को मिलता है तो स्टार्ट करतेश की फ्रन प्रॉफाइल से तो ऐसे यहींकुछ ळेखने को मिलती है एपको विहंपर आपको हाय्ट देखने को को मिलेगी को भी आपको आफटर मार्केट वाली एक्स्टा गिल देखने को नहीं मिलती यहां पर आपको कुछ इंसर्ट देखने को बलते हैं महिंद्रा की ब्रेंडिक देखने को मिल जाती है बाकी वैट कलर में थार कैसी लग रही है कमेंट करके जरूर बताना वाइट पर देखने को मिलेगे और आगे आपको Please अपको डरंवी अबर देखने को मिलती है और यहां पर आपको टर्ण इंडिकेटर सब की अर्फ Wonderful और यहां को अउपर का पकॉण देखने को मिल जाते है इंचे उपर आपको थार ब्रेंडिंड स्मेंश्म देखनेंों मिल और डोर हैंडर्स आपको ब्लैक कलर में देखने को मिल जाते हैं बाकि यहां पर आपको देखने को मिलते हैं श्यून लेड बात करते हैं इसकी रियर प्रोफाइल की तो रियर से ऐसी कुछ नजर आती है और लिव महिंद्रा थार तो बात करें रियर प्रोफाइल की तो रियर से भी आपको वही टिपिकल लुक देखने को नहीं मिलती कोई भी आपको एक्स्ट्रा चेज देखने को नहीं मिलते है फोर वाई टू और फोर वाई फोर महिंद्रा थार में तो ऐसे कुछ देखने को मिलती है पीछे को आपको स्पियर वील भी देखने को मिल जाता है बात कर उसके रियर के door की तो रियर डोर कुछ ऐसे open होता है पहले आपको यह बवाला door open करना पड़ेगा फिर आपको यह बवाला door open करना पड़ेगा बाकि टोर नहीं मिलते हैं मुझत वही ऐसा नहीं कि 4v2 मापेंदा था थाणव तो कुछ extra मिलेगा कुछ भी आपको एक्स्रा देखने को नहीं मिलता लेकिन आपको दो तो ही चेंजिस देखने को मिल जाते हैं चेंजिस क्या देखने को मिलते हैं उन चेंजिस की मैं करता हूँ बात यहाँ पर आपको कोई भी 4x4 की बैचिंग देखने को नहीं मिलती तो इंटीर आप मेंद्रा थार इंटीर आपको वही टिपिकल देखने को मिलेगा कोई आपको एक्स्ट्रा चेंज देखने को नहीं मिलते हैं इंटीर आपको फुली रगेड देखने को मिल जाता है जी हां आपको इंटीर आपको फुली ब्लैक देखने को मिलेगा ऐसी कुछ सब्सक्राइब चुर्ट कान पर आनके सब्सक्राइब श्कषाल Dennis One Ho को 1000 लाट वग रखके कुछ बेटन देखने को उश्वाट में मिलता है तो कोई वायलेस चार्जर वगड़ा देखने को नहीं मिलता है लेकिन यह छोड़य नको आफ का पॉर्ट को पॉट विटखने को बिलाता हुश्वाज एक वायल युटकी का पोरट ने को पर नहीं मिलता तकी सिक्स इस पूर आपको गियर नौ देहे को सब्देखने को बखरया बाधेफश्प्ट इस और ऐससा पर फ्री गडडेट मिलजाता है या पर देखने को बिल जाता और शाल खरद लगता हैthe पूरी में अच्छा आपको इंटीरियर्ट Tibet वैस्ट देखने को मिलता और शरीट जाने पर Depot अगे देखने को मिल जाते हैं एक नौर्मल बड़ी गाड़ी म हमाई यलो लीट यड़िया लेकिन ऑपको सब्सके अब GBD डेखने को बिलाते हैं दो पीछ एड़िस्ट करने का पटन देखने को मिल जाता है बाकि यहाँ पर आपको ब्लैक करर में ही दो रोपनर देखने को मिलता है अगर यह फोर वाई फोर होती तो यह आपको शिलर फिनिस में देखने को मिल जाता है बाकि थार की ब्रेंडिक देखने को मिल जाती है तो काफी अच करते हैं इसके engine options की तो इसमें आपको 1.5 डीटर डीजल इंजर देखने को मिल जाता है जिसके power figure की बात करते हैं तो यह 161 बीच्प जी है गाज 116 बीच्प गी power और 300 जी है गाज 300 एनम का massive torque निकाल कर देती है यह 1.5 डीडर वाली 4 by 2 मेंदरा थार जी है गाज इसमें आपको 1500 CC वाले engine थार में भी आपको 300 PHP के power देखने को मिल जाती है बाकि mileage की बात करें तो company इसमें 10 से 11 का ही claim करती है कोई आपको खास mileage आगरा के अंदर 30 लेक 92 जी है गाज almost आपको 40 लेक में आगरा के अंदर ओन रोड देखने को मिल जाती है तो आज की वीडियो होब करता हूं वीडियो आपको पसंद आए वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें कोमेंट करें शियर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूलें मिलते हैं अगली वीडियो में जय हिंद जय भारत